तो सर मैंने 12th science से पास आउट की है, अब क्या स्टडी करूं? तो देखिए, जब भी कोई स्टूडेंट 12th science मतलब कि मेडिकल या नॉन मेडिकल से 12th पास आउट करके आता है तो वो यूट्यूब एंड गूगल पर सर्च जरूर करता है कि अब मुझे क्या स्टडी करनी चाहिए। तो देखिए गाइस, मैं आपको इस वीडियो में प्रॉपर डिटेल में बता दूंगा कि आपके पास कौन से कोर्सेज ऑफरिंग आपके पास है और आप यहाँ पर कौन सी डिग्री कर सकते हैं, आपके पास कौन से Career Options है अगर आपने 12th science से पास आउट की है तो। तो देखिए, यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि आपके पास बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज हैं, ठीक है। 12th अगर आपने मेडिकल की है, नॉन मेडिकल की है, आपके पास बेस्ट अपॉर्चुनिटीज यहाँ पर हैं, जिसके बारे में हम सारा वीडियो में जानेंगे, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको और बताऊंगा। देखिए, अभी आपने सिर्फ 12th पास आउट की है, आपको कॉलेजेस के बारे में इतनी इंफॉर्मेशन नहीं है कि आपको एडमिशन लेने के लिए कैसा कॉलेज फाइंड करना है, ठीक है, उसमें कौन कौन सी चीजें देखनी है। तो ये भी क्वेश्चन का आंसर मैं आपको इस वीडियो में प्रॉपर बता दूंगा। तो ये देखिए पूरा था ओवरव्यू जो हम इस वीडियो में बात करेंगे। सो गाइस, अब आपको करना क्या है, बस वीडियो को कंप्लीटली वॉच करना है, एक भी पार्ट को स्किप नहीं करना है। चैनल पर नए हैं सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए अभी ज्यादा टाइम नहीं लेते हुए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं, वहां से जाकर पूरी डिटेल में जानते हैं कि after 12th science, वो मेडिकल हो या नॉन मेडिकल, आपके पास कौन से best career and courses and degree options हैं। तो देखिए दोस्तों, अभी हम कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो चलिए अब सारा डिटेल में जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हेडिंग दिखाई दे रही होगी best courses after 12th science, ठीक है, मतलब आपके पास कौन से बेस्ट कोर्सेज यहाँ पर हैं। सो, चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले तो देखिए, जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताया कि आप 12th पास आउट करते हैं science में, एक आप करते हैं मेडिकल में एंड सेकंड आप करते हैं नॉन मेडिकल में, ठीक है। इनमें डिफरेंस क्या होता है, मतलब कि जिन्होंने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ ली होती है वो होती है नॉन मेडिकल, एंड जिन्होंने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ली होती है वो होती है हमारी मेडिकल की स्टडी, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब देखिए, हम सबसे पहले बात करते हैं कि आपके पास डिग्री कोर्सेज के कौन से ऑप्शन है, ठीक है, जिसमें हम सबसे पहले बात करेंगे नॉन मेडिकल वालों के लिए, मतलब कि जिन्होंने फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ में स्टडी की है, ठीक है, क्लियर। सबसे पहले बात करेंगे नॉन मेडिकल वालों की, फिर बात करेंगे मेडिकल वालों की। तो पूरी वीडियो कंप्लीटली देखना, स्किप मत करना, ठीक है, फिर से कह रहा हूं क्योंकि आप इंफॉर्मेशन को मिस कर सकते हैं अगर आपने स्किप कर दिया तो। तो यहां पर देखिए, सबसे पहले जो मतलब कि pcm से करते हैं, नॉन मेडिकल से करते हैं, तो उनका यही सपना होता है कि हमें आगे करनी है इंजीनियरिंग, ठीक है। तो वो इंजीनियर बनने का सपना तो जरूर देखते ही हैं। तो उसके लिए आपके पास सबसे पहला जो ऑप्शन आता है वो आपके पास आता है बीई एंड बीटेक का, ठीक है, जो कि इंजीनियरिंग फील्ड का ही एक प्रॉपर प्रोग्राम है, ठीक है। इसकी 4 इयर्स की ड्यूरेशन रहती है। और यहाँ पर अगर इसमें बात करें स्पेशलाइजेशन की, तो अच्छी अच्छी स्पेशलाइजेशन आपको इसमें देखने को मिल जाती है। आप कंप्यूटर Science में कर सकते हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, केमिकल इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, ऑटोमोबाइल, एरोस्पेस, सिविल हो गया, information technology and environmental science, ठीक है। तो ये आपके पास देखिए ये सारे ऑप्शंस आपके पास हैं ये स्पेशलाइजेशन आप कर सकते हैं बीटेक में, बीई में। तो अगर आप बीटेक कर लेते हैं, बीई कर लेते हैं, तो आपकी जो क्वालिफिकेशन होती है वो आप इंजीनियर गिने जाते हैं, इंजीनियरिंग में आ जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो आज के टाइम पर अगर बात करें, जो कि आप अगर डिजिटल वे में करना चाहते हैं, ठीक है, कंप्यूटर साइंस एंड आईटी वो ज्यादा स्टूडेंट्स प्रेफर कर रहे हैं, ठीक है। ये देखिए आपको सारी स्पेशलाइजेशन यहाँ पर बीई एंड बीटेक में देखने को मिल जाएंगी, ठीक है, क्लियर। अब देखिए अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं गवर्नमेंट या फिर जो फेमस यूनिवर्सिटीज होती हैं, ठीक है, जो बिग यूनिवर्सिटीज होती हैं, तो उनमें आप बीई बीटेक कैसे कर सकते हैं, ठीक। तो उनमें देखिए आप आईआईटी जेई, मतलब कि यहाँ पर जेई मेंस का एग्जाम होता है एंड जेई एडवांस का होता है, ठीक है। तो ये एग्जाम देने के बाद आप गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज एंड जो अच्छी अच्छी बेस्ट यूनिवर्सिटीज हैं उनमें आप एडमिशन लेने के लिए ये एग्जाम्स को क्लियर करके एंड बीई बीटेक में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। और इसका स्कोप अच्छा खासा है, इंजीनियर्स की सैलरी भी अच्छी खासी होती है। अगर आप इसके बारे में और सर्च करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली गूगल पर जाकर देख सकते हैं कि इंजीनियर्स की अगर आप इनमें से किसी पर भी सर्च करेंगे तो कितनी अच्छी खासी सैलरी उनको मिल जाती है, ठीक। क्लियर हो गया। अब चलिए हम आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पर जो आपके सामने सेकंड ऑप्शन आता है, ठीक है। तो सेकंड आप कर सकते हैं बैचलर ऑफ साइंस, मतलब कि बीएससी, ठीक है। तो अब चलिए हम सेकंड ऑप्शन की बात कर लेते हैं डिग्री कोर्सेज में। तो वो हमारे सामने देखिए यहाँ पर आता है आपका बीएससी, मतलब कि बैचलर ऑफ साइंस, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर भी देखिए ये आपका थ्री ईयर का प्रोग्राम रहेगा, इसकी ड्यूरेशन आपकी थ्री इयर्स की होगी एंड इसमें भी आपको कई स्पेशलाइजेशन देखने को मिल जाएंगी। लाइक इसमें आप फिजिक्स में कर सकते हैं, मैथमेटिक्स में कर सकते हैं, केमिस्ट्री में कर सकते हैं, कंप्यूटर साइंस आपको यहाँ पर भी मिल जाएगा, जियोलॉजी हो गया, जूलॉजी हो गया, नॉटिकल साइंस हो गया। तो ये आपको इसमें भी सारी स्पेशलाइजेशन देखने को मिल जाएंगी, ठीक। मतलब कि क्योंकि आपने pcm की है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, तो आप इनमें से किसी स्पेशलाइजेशन को चूज कर सकते हैं। तो मैथमेटिक्स से आगे आपको बहुत ज्यादा स्कोप मिल ही जाते हैं, ठीक। तो आप बीएससी भी इन सभी के साथ कर सकते हैं, ठीक, क्लियर हो गया। ये हमारा था सेकंड ऑप्शन। अब देखिए थर्ड ऑप्शन जो आपके पास आता है वो आता है बीसीए, मतलब कि बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, ठीक है। तो अगर आपका इंटरेस्ट है देखिए आईटी एंड कंप्यूटर स्ट्रीम में, तो आप बीसीए को चूज कर सकते हैं, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन को। इसको आपको तभी करना है अगर आपका कंप्यूटर में, कोडिंग में, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में, उसके बाद वेब डेवलपमेंट, ऐप डेवलपमेंट, इन सभी चीजों में आपका आईटी लाइन में इंटरेस्ट है, तो तब आप बीसीए की ओर भी जा सकते हैं अगर आपने ट्वेल्थ नॉन मेडिकल भी की हुई है तो, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया। एंड देखिए उसके बाद आपके सामने ऑप्शन आता है अगर आपका बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन फील्ड में इंटरेस्ट है, ठीक है, आप बिल्डिंग लाइन में जाना चाहते हैं, कंस्ट्रक्शन लाइन में जाना चाहते हैं, तो देन आप बी आर्क कर सकते हैं, मतलब कि बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर, ठीक है, क्लियर हो गया। ये हमारे सामने यहां पर आ गया फोर्थ ऑप्शन, ठीक। तो अब देखिए यहां पर हमारे सामने जो ऑप्शन थे फोर हमने बात की है। फर्स्ट हमने बात कर लिया बीई बी टेक की, सेकंड हमने बात की है बीएससी की, थर्ड की है बीसीए एंड फोर्थ की है बी आर्क, ठीक, क्लियर हो गया ये नॉन मेडिकल वालों के लिए। अब हम बात कर लेते हैं अगर आप यहां पर गवर्नमेंट सेक्टर जॉब्स की प्रिपरेशन के लिए आप एग्जाम्स देना चाहते हैं तो आपको कौन सी जॉब्स यहां पर मिल जाएंगी, ठीक, ये भी इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहां पर देखिए सबसे पहले आप यूपीएससी के लिए अपीयर हो सकते हैं। तो थोड़ा सा अगर यूपीएससी के बारे में जान लें देखिए यहाँ पर ये क्या करता है, ये कंडक्ट करता है exams like civil services exams, ठीक है, रिक्रूट करने के लिए कैंडिडेट्स को टॉप गवर्नमेंट सर्विसेज में लाइक आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, ये पोस्ट के बारे में आपने सुना होगा, तो आप यहाँ पर इन सभी एग्जाम के लिए भी एलिजिबल होते हैं, ठीक है। यूपीएससी का एग्जाम आप दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यूपीएससी रिक्रूट करता है both civil services and defence services दोनों के लिए, क्लियर। देन उसके बाद देखिए यहाँ पर एसएससी का आप एग्जाम दे सकते हैं जो कि सेकंड नंबर पर आता है, जो कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से होते हैं। इसमें देखिए कौन से एग्जाम्स होते हैं, जैसे कि एसएससी जीडी, एसएससी सीएचएसएल का हो गया, जेई का हो गया, सीपीओ, सीजीएल, स्टेनोग्राफर, एसएससी एमटीएस, तो ये सारे एग्जाम्स भी आप यहां पर दे सकते हैं, मतलब कि एसएससी के एग्जाम देने के लिए भी आप यहां पर एलिजिबल होंगे, ठीक। तो देखिए यहां तक आपका क्लियर हो गया। अब देखिए आप यहां पर railway, loco pilot and technical exams भी यहां पर जो भी वैकेंसीज ये आती हैं तो इनके लिए भी आप एलिजिबल हैं, आप यहां पर ये वाले एग्जाम्स भी दे सकते हैं। तो देखिए अब हम बात करेंगे 12th science medical वालों के लिए, मतलब कि जिन्होंने pcb, physics, chemistry and biology की है, ठीक है। तो उसकी प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, उससे पहले यहां पर मैं आपको कॉलेजेस के बारे में भी बता देता हूं बीच में, ठीक है, कि आपको कैसे बेस्ट कॉलेज के बारे में पता चलेगा। देखिए अगर आपने ट्वेल्थ कंप्लीट किया साइंस से या फिर किसी भी स्ट्रीम से की है, तो अब आप कॉलेज फाइंड करने जा रहे हैं, आपको कुछ चीजें वहां पर देखनी है। सबसे पहले जिस कॉलेज में आप एडमिशन लेने वाले हैं वहां पर आपको इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा मिल रहा है, ठीक है। सेकंड आपको फैसिलिटी कैसी मिल रही है, वहां पर प्रोफेसर कैसे हैं, टीचर्स कैसे हैं, उनके वहां पर ग्रोथ कैसी है कॉलेज की, वहां पर प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज कैसी हैं, उसकी रैंकिंग एंड अप्रूवल्स कैसी हैं, उसके अवार्ड्स वगैरह कितने मिले हुए हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीजें आप चाहे वीडियो को दोबारा देख लेना, थोड़ा सा बैक करके ये चीजों को कॉपी में नोट डाउन कर लेना, ठीक है। जिस भी आप कॉलेज में एडमिशन लेने वाले हैं उनकी वेबसाइट से जाकर चेक करो, कॉलेज से इंक्वायरी करो, एडमिशन सेल से चीजें पूछो, क्योंकि देखिए यूनिवर्सिटी को चूज करना, कॉलेज को चूज करना बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है। तो अगर आप ट्वेल्थ के बाद एडमिशन लेने जा रहे हैं, ये चीजों का आपको ध्यान रखना है। देखिए हमें ये गाइडेंस नहीं मिली थी, लेकिन बाय ग्रेस ऑफ गॉड मुझे कॉलेज वैसे ही अच्छा मिल गया, लेकिन कई स्टूडेंट्स के साथ ऐसा हो जाता है उनको कॉलेज फिर अच्छे नहीं मिल पाते हैं और बाद में फिर वो सोचते हैं कि यार मैं अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले सकता था, ठीक है। ये तो हो गया अगर आप रेगुलर एंड ऑफलाइन एडमिशन लेने वाले हैं। अब देखिए एक चीज और है, अगर कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि सर हमें साथ में अपनी किसी स्किल पर वर्क करना है, कोई स्किल डेवलप करना चाहते हैं, या फिर हम अपनी फैमिली को फाइनेंशियल सपोर्ट देना चाहते हैं, ठीक है, हम साथ में सर इनकम करना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं और साथ में हम ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, तो सर हमें कैसे यूनिवर्सिटी के बारे में पता चलेगा? देखिए ऑनलाइन के लिए तो बहुत सिंपल है, आप सिंपली एक प्लेटफॉर्म पर जाना है CollegeVidya.com, ठीक है। यहां पर आप जिस प्रोग्राम में एडमिशन लेने वाले हैं उसको सिलेक्ट करना है, देन कुछ बेसिक डिटेल को फिल करने के बाद फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटी पर क्लिक कर देना है। फिर एट सिंपल क्वेश्चन आएंगे, उनके आंसर देने पर आपको कई बेस्ट यूजीसी अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज दिखाई देंगी, ठीक है। तो देन आप यहाँ पर डायरेक्टली यूनिवर्सिटी के एक्सपर्ट से भी बात कर सकते हैं और कॉलेज VIDYA के एक्सपर्ट से भी बात कर सकते हैं, फ्री ऑडियो वीडियो काउंसलिंग ले सकते हैं एंड उसके बाद ऐड टू कंपेयर पर क्लिक करके तीन यूनिवर्सिटी के बीच में आप कंपैरिजन भी कर सकते हैं और बहुत फैक्टर्स मिल जाएंगे। लाइक देखिए यहां पर आपको पता चल जाएगा कि उसके पास अप्रूवल्स कौन सी है, वहां पर फीस कितनी है, देन प्लेसमेंट ऑप्शन कौन से मिल रहे हैं, देन उसके बाद स्टूडेंट चॉइस, स्टूडेंट रेटिंग क्या है, और प्लस आपको ईएमआई की फैसिलिटी भी मिल रही है, मतलब एकदम से फीस नहीं पे कर सकते तो आप ईएमआई में दे पाएंगे, ठीक है, इस प्लेटफॉर्म के थ्रू।
देन उसके बाद देखिए ये डायरेक्टली आपको रीडायरेक्ट कर देता है यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल website पर, जिससे कि ऑनलाइन डिग्री के फ्रॉड टोटली खत्म हो जाते हैं। एंड जैसे मैंने आपको कहा यहाँ पर आपको placement support services and career booster programs मिल जाते हैं, जिसके अगर वैसे कॉस्ट की बात करें तो वो है रुपीज सिक्स ट्रिपल नाइन, लेकिन आप अगर उस लिंक से एडमिशन लेते हैं जो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है तो आपको सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी, ठीक है। ये सारी चीज होगी इसका ओवरव्यू। प्लस देखिए यहाँ पर आपको जो डेडिकेटेड काउंसलर मिलता है, मतलब फर्स्ट डे से कैसे एडमिशन आपने लेनी है, क्या डॉक्यूमेंटेशन होगी, ये सारी चीजें भी आपको एक पर्सन पूरा प्रॉपर गाइड करेगा। और पोस्ट सर्विसेज, अगर देखिए आपकी सारी स्टडी कंप्लीट भी हो जाती है उसके बाद प्लेसमेंट असिस्टेंस तो मिल ही रही है, प्लस अगर आपको कोई करेक्शन डॉक्यूमेंट में करवानी पड़ती है कुछ ऐसी चीजें, वो भी आपकी पूरे हेल्प करेगा COLLEGE VIDYA का डेडिकेटेड काउंसलर, ठीक है। तो ऑनलाइन के लिए तो ये सिंपल सा प्रोसेस है, आप इस प्रोसेस में जाकर यहाँ पर COLLEGE VIDYA से चेकआउट कर सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक बार यहाँ पर जाकर और टॉक टू एक्सपर्ट जरूर करना। आप जिसमें भी एडमिशन लेने वाले हैं एक्सपर्ट से एक बार बात करके उनसे अपनी क्वेरी का आंसर जरूर लेना, ठीक है। बाकी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट तो कर ही सकते हैं, लेकिन एक्सपर्ट से जाकर भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप जरूर एक बार बात करके अपनी क्वेरी को जरूर रखना, ठीक है। क्लियर हो गया। तो यहां तक हमने देखिए बात कर ली अब नॉन मेडिकल की एंड कॉलेज कैसे फाइंड करना है। अब चलिए आते हैं दोबारा कि हमें मेडिकल लाइन में आपके पास कौन से ऑप्शंस हैं। तो यहां पर देखिए जैसे हमने 12th science की है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से, ठीक है, तो मेडिकल लाइन में जाने के लिए आपके पास सबसे पहले देखिए आप एग्जाम दे सकते हैं, जो कि अगर आप इन एग्जाम्स के थ्रू एडमिशन लेते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज में, तो आपको बहुत ही कम फीस में आपकी एडमिशन हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपको नीट का एग्जाम क्लियर करने के बाद आप किस में एडमिशन ले सकते हैं, देखिए एमबीबीएस आप कर सकते हैं, बीडीएस कर सकते हैं, बीएएमएस, बीएचएमएस कर सकते हैं, ठीक है। ये होता है डेंटिस्ट का कोर्स, ठीक है, तो ये भी आप कर सकते हैं। क्लियर हो गया, ठीक है। ये आपके पास नीट एग्जाम देने के बाद ये वाले ऑप्शंस आते हैं। देन उसके बाद देखिए आगे हम अगर बात करें तो आप कर सकते हैं बैचलर ऑफ साइंस, ठीक है। मतलब कि जो 12th science medical से करते हैं उनका मेन यही होता है कि हमें सर आगे मेडिकल लाइन में ही जाना है, ठीक है। तो नॉन मेडिकल वाले जो जैसे इंजीनियरिंग सोचते हैं, कंप्यूटर साइंस एंड आईटी सब कुछ सोचते हैं, लेकिन जो 12th science medical करते हैं वो ज़्यादातर मेडिकल में ही जाना चाहते हैं, इसलिए मैं आपको ये प्रेफरेबल अच्छे कोर्स बता रहा हूँ, ठीक, क्लियर। तो यहाँ पर देखिए आप बीएससी कर सकते हैं, यहाँ पर आपके लिए कौन सी स्पेशलाइजेशन है, ठीक है। तो बीएससी में देखिए दोनों की स्पेशलाइजेशन अलग-अलग चूज होती है, क्योंकि यहाँ पर आपने बायोलॉजी स्टडी की होती है और वहां पर मैथमेटिक्स, क्लियर। सबसे पहले देखिए जो प्रेफरेबल होता है, जो 12th science medical से करते हैं, ठीक है, वो प्रेफर किस चीज को करते हैं, bsc nursing को, ठीक है, क्लियर। देन ये सबसे मतलब मेन होता है जो जहां पर एडमिशन लेते ही हैं स्टूडेंट्स। देन उसके बाद देखिए आप agriculture, computer science, biotechnology, psychology, IT, तो ये आपके पास सारी स्पेशलाइजेशन आती है जिनमें आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक, क्लियर। लेकिन जैसे मैंने आपको कहा ज्यादा जो स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं वो नर्सिंग को ही प्रेफर करते हैं, ठीक। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग यहां पर देख सकते हैं, मैंने आपको स्पेशलाइजेशन ये भी बता दी है, क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ पर बात कर लेते हैं कि कौन से गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स आप यहाँ पर भी दे सकते हैं। कि वैसे तो आप यहाँ पर भी यूपीएससी का एग्जाम, एसबीआई पीओ का एग्जाम, एसएससी सीजीएल।
यूपीएससी, सीएपीएफ, तो ये सारे एग्जाम आप दे ही सकते हैं, मतलब कि जहां पर भी आपकी ग्रेजुएशन मांगी होती है, ठीक है, तो आप एलिजिबल होते हैं उन सारे एग्जाम्स के गवर्नमेंट जॉब्स के लिए अप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो आप हर जगह पर देखिए बीएससी की बहुत वैल्यू रहती है, ठीक है। अगर आप bsc nursing कर रहे हैं, कोई भी स्पेशलिस्ट से कर रहे हैं, तो आप वो सारे एग्जाम्स को दे सकते हैं। और ये सबसे बड़ा ऑप्शन है, अगर आप नीट एग्जाम क्लियर करके इन सभी में किसी में एडमिशन ले लेते हैं तो इनकी भी अच्छी आपको आगे कैरियर अपॉर्चुनिटीज मिल जाती हैं, ठीक, क्लियर। तो ये देखिए पूरी सी कंप्लीट वीडियो, अगर आपने 12th science मेडिकल से की है, नॉन मेडिकल की है, तो आपके पास कौन से ऑप्शंस हैं, मैंने आपको पूरा प्रॉपर बताने की कोशिश की है। बाकी आपकी कोई भी क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई करके आपको आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो होप सो दोस्तों वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी।